Hello everyone, I am Neel Kamal and welcome to my channel. आपको ध्यान होगा कि पिछले क्लास में हम ग्लोब पढ़ रहे थे और ग्लोब में हमने लैटिट्यूड को डिस्कस किया था और, और आज के क्लास में हम longitudes और दूसरी चीज़ें पढ़ने की कोशिश करेंगे। और आज की क्लास जो है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है बच्चों। कैसे आज की क्लास कैसे इंटरेस्टिंग होने वाली है वो मैं आपको बताती हूँ। आज की क्लास में हमें ज़रूरत होगी जिन जिन चीज़ों की, वो आप लिखिए। Apple, हमें दो Apple चाहिए होंगे, एक orange चाहिए होगा, एक knife चाहिए होगा, slicer चाहिए होगा। लीजिए जी, फिर आ गए Neel Kamal मैम के क्लास में। आज तो क्लास में फ्रूट चाट बनने वाली है ना, बट इसका हम क्या करेंगे ये मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी, इसीलिए वीडियो लास्ट तक देखना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि मैं आपको इसके जरिए कुछ कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करूंगी जिससे आपका कॉन्सेप्ट हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा और आप कभी भी इस चैप्टर में कंफ्यूज नहीं होंगे। ठीक है, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि आज की क्लास चूँकि थोड़ा गैप हो गया तो पिछले को पहले थोड़ा समझ लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो थोड़ा सा हम देखें पीछे हमने क्या पढ़ा था। तो हमने लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड, जो हमारे टॉपिक का नाम है globe Latitudes and Longitudes, इस चैप्टर को लेके हम चल रहे थे और हमने लैटिट्यूड को डिस्कस किया था। ठीक है, और लैटिट्यूड को डिस्कस करने के बाद आज लॉन्गिट्यूड, हालांकि लॉन्गिट्यूड के बारे में मैंने उस क्लास में भी थोड़ी बहुत चीज़ें बताई थी और आज हम लोग उसके आगे पढ़ते हैं। स्टूडेंट्स, आपको ध्यान होगा कि हम अपना पिछला चैप्टर जो है वो ग्लोब पढ़ रहे थे, Class 6 की Geography, और उसका कुछ पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया था और जो रिमेनिंग पार्ट है उसको हम लोग आज करने की कोशिश करेंगे। और मैं कोशिश करूंगी कि एक और पार्ट इसका मैं पोस्ट कर सकूं ताकि पूरे चैप्टर को आप लोग बेहतर तरीके से समझ पाएँ। तो चलिए हम लोग नाम लिखते हैं अपने चैप्टर का। जहाँ तक मुझे याद है हमने लैटिट्यूड को डिस्कस कर लिया था और आज के इस वीडियो में हम longitude को डिस्कस करेंगे, इसके बाद कुछ और चीज़ों को डिस्कस करेंगे, वो हम लोग देखते हैं कैसे कैसे करके हम लोग आगे बढ़ते हैं। ठीक, आपको ध्यान होगा कि मैंने लैटिट्यूड के बारे में बताया था। ठीक है, इस तरह की जो लाइंस होती है ग्लोब के ऊपर बनी हुई जो इमेजिनरी लाइंस होती है उसे लैटिट्यूड बोलते हैं, जो हॉरिजॉन्टल होता है। ठीक है, और ग्लोब के ही ऊपर, ग्लोब के ही ऊपर जो नॉर्थ टू साउथ रन करती है उसे लॉन्गिट्यूड कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह हम देखेंगे कि टू सेट्स ऑफ लाइंस होती है हमारे पास। वन हम लोग पहले डायरेक्शंस लिख लेते हैं, ठीक है। आपको ध्यान होगा कि पिछली क्लास में हमने पढ़ा था इंपॉर्टेंट Latitudes. तो इंपॉर्टेंट Latitudes के बाद ये जानना बेहद ज़रूरी है कि हीट जोन्स क्या होते हैं। हीट जोन्स को जानने के लिए अगेन हम लोग जीरो डिग्री equator मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है। और उसके साथ ही twenty three and half degree क्या होता है पहले आप बताइए, मैं देखूं कितना याद है आपको पिछली क्लास में, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। Twenty three and half degree northern hemisphere में जो लैटिट्यूड है, इंपॉर्टेंट लैटिट्यूड, उसका क्या नाम है, और सदर्न हेमिस्फेयर में जो twenty three and half degree पे लैटिट्यूड है उसका क्या नाम है, ठीक है। क्योंकि इन लैटिट्यूड, इन इंपॉर्टेंट Latitudes के जरिए ही हम हीट जोन्स को समझ सकते हैं, ठीक है। तो एक सबसे इंपॉर्टेंट हो गया हमारा equator. इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट लाइन है that is tropic of Cancer and southern hemisphere में tropic of Capricorn, ठीक है। तो हीट जोन्स के लिए आप देखिए कि equator के 23 डिग्री ऊपर और 23 डिग्री नीचे का जो लाइन है इसको मैं शेडेड कर देती हूँ so that you can easily differentiate with different zones, तो आपको अलग से पता चल जाएगा। इसको मैंने शेडेड कर दिया, ठीक है। तो ये जो बिटवीन द ट्रॉपिक्स का जो एरिया है उसे हम टॉरिड जोन कहते हैं, ठीक है, इसे हम टॉरिड जोन कहते हैं। इसके बाद 23 एंड हाफ डिग्री से ऊपर जाइए 66 एंड हाफ डिग्री, इसके साथ आप एन लिखेंगे। एन लिखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में हम जिस चीज़ को भी, जिस लैटिट्यूड को लिखेंगे वो एन से लिखते, एन से डिनोट करते हैं। इसी तरह सदर्न हेमिस्फेयर में हम जो कुछ भी लिखेंगे उसको एस से डिनोट करेंगे। तो यहाँ पे 66 एंड हाफ डिग्री एस लिखेंगे, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि 0 डिग्री से 23 and half degree northern hemisphere and 23 and half degree southern hemisphere का जो एरिया है उसे हम टॉरिड जोन के नाम से जानते हैं। क्यों कहते हैं इसको ये भी मैं बताऊंगी, पहले मैं आपको नाम बता दूं। और इसके बाद 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ से 66 and half degree north and 23 and half degree south से 66 एंड हाफ डिग्री साउथ, यहाँ इस जोन को हम कहते हैं इस जोन को हम कहते हैं टेम्परेट जोन, ठीक। और जो साउथ का हो गया उसे हम साउथ टेम्परेट जोन कहेंगे। इसके बाद 66 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ से यहाँ पे, जिसे हम 90 डिग्री लिखते हैं, इसके बाद 66 एंड हाफ डिग्री से 90 डिग्री नॉर्थ में और 66 एंड हाफ डिग्री सदर्न हेमिस्फेयर में 66 एंड हाफ डिग्री से 90 डिग्री सदर्न हेमिस्फेयर में जो एरिया होगा उसे हम फ्रिजिड जोन कहेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में 66 एंड हाफ डिग्री से 90 डिग्री और सदर्न हेमिस्फेयर में भी 66 एंड हाफ डिग्री से 90 डिग्री, ये जो एरिया है इसको हम लोग फ्रिजिड जोन कहते हैं। इसके साथ नॉर्थ और साउथ लगाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये हो गया नॉर्थ फ्रिजिड जोन और ये हो गया साउथ फ्रिजिड जोन। देखो बच्चों, आपको नाम से क्लियर होगा कि इसे हम क्यों कहते हैं, ऐसा नाम हमने इसको क्यों दिया है कि 0 डिग्री से 23 and half degree up and down, इसको हम टॉरिड जोन कह रहे हैं। 23 से 66 एंड हाफ डिग्री, 23 एंड हाफ डिग्री से 66 एंड हाफ डिग्री को हम टेम्परेट जोन कह रहे हैं और 66 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ से बोथ हेमिस्फेयर में, दोनों ही हेमिस्फेयर की बात हो रही है, 90 डिग्री, 90 डिग्री को हम फ्रिजिड जोन कह रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों कहते हैं? इसकी सबसे बड़ी वजह होती है कि जो सन की रेज होती है वो कहाँ पे किस तरीके से कितनी पहुँच पाती है, उस चीज़ के ऊपर इसका नाम निर्धारित किया गया है। चलिए कैसे हम लोग देखते हैं। जैसे सन रेज जो होती है वो 0 से लेके 23 डिग्री नॉर्दर्न हेमिस्फेयर और सदर्न हेमिस्फेयर में जितनी भी लैटिट्यूड हैं इन पे ओवरहेड होती है, यानी कि सीधी रेखा सन की वहाँ पे गिरती है। इसकी वजह से क्या होता है कि ये पूरा एरिया जो है वो काफ़ी गर्म होता है। इसके ऊपर हम जब चलते हैं 23 एंड हाफ डिग्री से 66 and half degree, similarly southern hemisphere में भी यहाँ पे जो सन रेज होता है वो स्लांटिंग होता है, जिसकी वजह से ये एरिया ना तो बहुत ज़्यादा गर्म होता है और ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा होता है, इसीलिए इसे टेम्परेट जोन कहते हैं। और 66 एंड हाफ डिग्री से लेके 90 डिग्री जो हायर लैटिट्यूड है वहाँ पे दोनों ही हेमिस्फेयर की बात हो रही है कि सन रेज जो है वो काफ़ी कम पहुँच पाता है, जिस वजह से जिस वजह से वहाँ पे हमेशा सालों भर बर्फ़ भी जमी होती है और वहाँ पे ठंड भी बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी बहुत अच्छे से। डिग्री में आप इसको हमेशा याद रखिए, Latitudes में आप हमेशा इसको याद रखिए कि किस लैटिट्यूड के बीच बीच के जगह को हम क्या कहते हैं। ठीक है, तो मेरा ख्याल है ये क्लियर हो गया होगा। तो अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ। जो नेक्स्ट सेगमेंट है हमारा वो है व्हाट आर longitudes. Longitudes के बारे में मैं अपने पिछले क्लास में बता चुकी हूँ, पर यहाँ पे एक बार फिर से थोड़ा सा रेफरेंस ले लेते हैं ताकि भूली हुई चीज़ें थोड़ी याद आ जाए, है ना। तो हमने देखा था कि जैसे ज़ीरो डिग्री equator जो है वो अर्थ को टू इक्वल हाफ्स में बांटती है और उसे हम northern hemisphere and southern hemisphere कहते हैं। सिमिलरली Longitudes की यदि बात करें तो ज़ीरो डिग्री Longitudes भी अर्थ को टू इक्वल हाफ्स में बांटती है और इसे हम eastern hemisphere and western hemisphere कहते हैं। ठीक है, इसके बाद आप देखिए कि ये जो ज़ीरो डिग्री है, ज़ीरो डिग्री लैटिट्यूड जो है उसे हम equator कहते हैं, लेकिन ज़ीरो डिग्री longitude जो है इसे हम प्राइम मेरिडियन कहते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि ज़ीरो डिग्री, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 360 डिग्री इसका मान होता है, इसकी वैल्यू होती है, एक सर्कल की वैल्यू 360 डिग्री है, और क्योंकि अर्थ भी एक एग्जैक्ट सर्कल नहीं है बट इसकी वैल्यू उतनी ही है, 360 डिग्री ही है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ से आप ईस्टवर्ड जब 180 डिग्री जाते हैं, ईस्टवर्ड जब आप 180 डिग्री जाते हैं, सिमिलरली वेस्ट साइड भी यदि आप 180 डिग्री जाते हैं तो आप जिस लाइन पे मिलेंगे that will be identical line. 180 degree line जो है उसके साथ हम ईस्ट या वेस्ट नहीं लिखते हैं, बिकॉज 180 डिग्री ईस्ट और 180 डिग्री वेस्ट जो है वो बिल्कुल एक ही लाइन है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। अब कुछ सवाल आपके दिमाग में आ रहा होगा, है ना, क्या-क्या सवाल दिमाग में आ रहा है ये आप लोग लिखिए कमेंट बॉक्स में, और मैं खुद से सोचती हूँ कि आप लोगों के दिमाग में क्या सवाल आ रहा होगा और उसको मैं क्लियर करने की कोशिश करती हूँ। ठीक है, एक और चीज़ जो है वो ये है कि जैसे हम Latitudes को डिग्री में लिखते हैं, सिमिलरली हम Longitudes को भी डिग्री में लिखते हैं। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि एक लॉन्गिट्यूड से दूसरे लॉन्गिट्यूड तक जाने में आपको फोर मिनट्स का टाइम लगता है। एक लॉन्गिट्यूड से जब आप दूसरे लॉन्गिट्यूड पे जाएंगे तो आपको चार मिनट का वक्त लगेगा। और ये जो मिनट होते हैं, आई मीन डिग्रीज जो होती है, degrees is further divided into minute and minutes into seconds. जो डिग्रीज होती हैं वो मिनट्स में और मिनट्स जो हैं वो सेकेंड्स में डिवाइड होते हैं। ये हम लोग बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं। अब बच्चों हम लोगों ने देख लिया कि लैटिट्यूड क्या है और हमने ये भी देख लिया कि लॉन्गिट्यूड क्या है। जब ये लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड एक दूसरे को एक जगह पे काटते हैं तो उसको क्या कहते हैं। चलिए पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं। विदाउट ड्रॉ किए हुए Geography में पढ़ना आसान नहीं है, तो पहले हम इसे ड्रॉ कर लेते हैं और हम Latitudes बना लेते हैं। देखो यहाँ पे मैं स्ट्रेट आपको कर रही हूँ, ये एक्चुअली स्ट्रेट नहीं होता है, सर्कल्स होते हैं। और लैटिट्यूड किस तरह से सर्कल्स होते हैं और लॉन्गिट्यूड किस तरह से सेमी सर्कल होते हैं, that I am going to show you at the end. So must watch the video till end, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इसको डिग्री, यहाँ पे हम इसे, हमने इसे ड्रॉ कर लिया, ठीक है। इस तरह से ड्रॉ करने के बाद आप देख सकते हैं कि ये एक नेट तरह का बन गया है, एक जाल तरह की बन गई है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम अर्थ्स ग्रिड कहते हैं। इसे हम, इसे हम अर्थ्स ग्रिड कहते हैं। आप ये लिखना मत भूलिएगा, ज़ीरो डिग्री और यहाँ पे भी ज़ीरो डिग्री, ठीक है। तो इसे इस तरह से जो काटते हैं एक दूसरे को, इसे हम इंटरसेक्ट कहते हैं। सवाल ये उठ रहा है कि आखिर ये सब चीज़ों की ज़रूरत क्या है। मेरे ख्याल से आपके दिमाग में आ रही होगी ये चीज़ कि इन चीज़ों की ज़रूरत क्या है, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, ग्रिड, Axix, क्या करेंगे हम इसे जान के। तो मैं बताऊंगी आपको कि इसको जानना क्यों ज़रूरी है, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, इसको समझने के लिए आप क्या कीजिए, you need to draw equidistance vertical and horizontal lines on a paper. आप अपनी नोटबुक में कीजिए, मैं आपको बोर्ड पे दिखाती हूँ, ठीक है। So to understand this concept well, you draw the equidistance vertical and horizontal line on a paper. Okay, label the vertical rows with number, label the vertical rows with number and horizontal lines with letter. So you can write here A, B, C, D, E. जब आपने ये ड्रॉ कर लिया तो इसके बाद आप सर्कल्स डाल दीजिए, कहीं भी जहां आपकी मर्जी हो वहां पे आप सर्कल्स डाल दीजिए।
ठीक है, तो आप देखेंगे कि जब वर्टिकल लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन एक दूसरे को जहाँ पे काटते हैं उसे हम इंटरसेक्शन कहते हैं। ठीक है, इस तरह से जो रेखाएं एक दूसरे को काटती थी इमेजिनरी लाइंस ग्लोब के ऊपर, उसे हमने अर्थ्स ग्रिड कहा। और अभी उस कॉन्सेप्ट को और भी बेहतर तरीके से समझने के लिए हमने इक्वी Distance का एक ये ड्रॉ कर लिया है, जिसमें बराबर दूरी पे कुछ हॉरिजॉन्टल और कुछ वर्टिकल लाइंस खींची गई है और जहाँ पे ये एक दूसरे को कट करती हैं वहाँ हमने एक छोटा-छोटा सर्कल डाल दिया है। और जहाँ हमने छोटा-छोटा सर्कल डाला है ऐसे सभी जगहों को हम इंटरसेक्शन कहते हैं। सवाल ये उठ रहा होगा कि ये सब बता क्यों रही हूँ मैं, आखिर मैंने लैटिट्यूड क्यों बताया, मैंने Axix क्यों बताया और ये भी क्यों बता रही हूँ आखिर। ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर होंगी, बस आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। ओके, ऐसा ड्रॉ करने के बाद हम ये इमेजिन कर लेते हैं कि ये जो वर्टिकल लाइंस हैं ये ईस्टर्न हेमिस्फेयर में पड़ रहे हैं और ये जो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं ये आपके नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में पड़ रहे हैं। ठीक है, जब हम ये इमेजिन करते हैं तब अब हम देखने की कोशिश करते हैं कि ठीक है कौन-कौन सा इंटरसेक्शन कहाँ पे है। ठीक है, इसके बाद हमने जो स्मॉल सर्कल्स बनाए थे रैंडमली आप कहीं पे भी डाल सकते हैं। ठीक है, उसके लोकेशन को हम देखने की कोशिश करते हैं और तब हमें अच्छे से समझ आए, क्योंकि हमने ये इमेजिन किया कि जो वर्टिकल लाइंस है वो ईस्टर्न हेमिस्फेयर में है। ठीक है, और जो हॉरिजॉन्टल लाइंस है वो कहाँ पे है, वो नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में है। तो यदि हम इसको जानने की कोशिश करेंगे तो इस जगह की लोकेशन क्या निकल के आएगी, ये किसी प्लेसेस का नाम है, मैं अभी वो चीज़ नहीं बता रही हूँ आपको, ए बी सी डी लिख के समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि यदि हमें इस प्लेस की लोकेशन लिखनी होगी तो हम कैसे लिखेंगे। तो ये आप देखिए कि कौन से लैटिट्यूड पे है, ये बी लैटिट्यूड पे है। ये जो ए है इसका लोकेशन हो जाएगा बी लैटिट्यूड पे है, तो बी एन। तो इसका यदि हम लोकेशन जानने की कोशिश करेंगे तो हम देखेंगे कि ये है बी एन लैटिट्यूड और ए की लोकेशन हम जानने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो ये कहाँ पे है, ये बी, इस लोकेशन को जानने के लिए हमने देखा कि ये बी है लैटिट्यूड और ये नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में है, क्योंकि हमने ऐसा इमेजिन किया था कि ये नॉर्दर्न हेमिस्फेयर है, तो हमारा जो ए का लोकेशन हो जाएगा वो बी एन हो जाएगा। ठीक है, इसी त-, और जबकि अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है और इसका लॉन्गिट्यूड यदि देखना है तो इस बी का लॉन्गिट्यूड हो जाएगा अगेन वन ई। ठीक है, तो आप देखेंगे कि यदि हम ए का, इस ए के लोकेशन को जानने की कोशिश करें तो आप देखेंगे कि ये लैटिट्यूड है नदर्न हेमिस्फेयर में, तो हमने इसका लोकेशन लिखा, इस ए का लोकेशन हमने लिखा बी एन। इसी तरह से इसका लॉन्गिट्यूड जो हम लिखेंगे वो वन है, यहाँ हमने इमेजिन किया है और हमने ये बोला है कि ये ईस्टर्न हेमिस्फेयर में है, है ना, तो हम इसका लोकेशन क्या लिखेंगे, वन ई। इसी तरह से किसी भी एक दूसरे को एग्जाम्पल के लिए रैंडमली ले लेते हैं हम लोग। चलिए इसको हम लोग लेते हैं सी पे जो बनी हुई लाइन है, तो सी, तो हमें यदि डी का लोकेशन बताना होगा, इस वाले डी का लोकेशन यदि हमें जानना है तो हम क्या लिखेंगे इसको, सी एन, क्योंकि ये नदर्न हेमिस्फेयर है। हमने इमेजिन किया है कि ये जो ग्रिड बनाया है हमने बोर्ड पे, ये नदर्न हेमिस्फेयर में है और ईस्टर्न हेमिस्फेयर में है, ठीक है। तो इस डी के लोकेशन को जानने के लिए हम क्या लिखेंगे, सी एन, एन से नदर्न हेमिस्फेयर हो गया आपका, और फोर ई, फोर ई मतलब ईस्टर्न हेमिस्फेयर होगा ये, यानी ये डी की जो लोकेशन है वो कहाँ है, फोर ई यानी ईस्टर्न हेमिस्फेयर। तो मेरा ख्याल है ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी बहुत अच्छे से। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जो ग्रिड हमने इमेजिन किया था वो इस एरिया का ग्रिड हमने इमेजिन किया था, ठीक है, जिसके बारे में मैंने आपको अभी डिटेल्स में बताया, वो हमने इस एरिया का ग्रिड इमेजिन किया था, जिसको हमने एक को आपने एक बड़े पेज पे बनाया था और मैंने यहाँ बोर्ड पे बना के आपको बताया था। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए कंटिन्यूसली आपके दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि आखिर इतने सारे लाइंस मैम क्यों बता रही हैं, Axix बता रही हैं, ग्लोब बता रही हैं, फिर Latitudes बता रही हैं, Longitudes बता रही हैं, आखिर इन चीज़ों की ज़रूरत क्या है, हमें क्या फ़ायदा होगा जान के कि लॉन्गिट्यूड इमेजिनरी लाइन है, लैटिट्यूड इमेजिनरी लाइन है, Axix इमेजिनरी लाइन है, तो इसकी ज़रूरत हमें क्यों होती है वो मैं आपको अभी बताती हूँ। So to locate a place, एक जगह को निर्धारित करने के लिए कि वो जगह कहाँ है, उसके लिए हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है और उसी के लिए इमेजिनरी लाइंस की भी ज़रूरत होती है। So actually the earth surface is so vast that it is almost impossible to locate any place. That's why the these, uh, lines, these imaginary lines, latitude or longitude or axis have been drawn on the globe. तो इसी की वजह से क्या होता है कि हम किसी भी चीज़ों को जान पाते हैं कि कौन सी जगह कहाँ पे है, हम उसे अच्छे से लोकेट कर पाते हैं, ठीक है। ये किस तरह से, तो किसी भी चीज़ को लोकेट करने के लिए हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है वो मैं अभी आपको बताती हूँ। So to locate a place, So to locate a place on globe we need certain things. क्या क्या चीज़ें हमें चाहिए होती हैं, ठीक है। So we need points of reference and second lines, ठीक है। पॉइंट ऑफ रेफरेंस में क्या आ जाएगा? पॉइंट ऑफ रेफरेंस में फर्स्ट आ जाएगा आपका नॉर्थ पोल एंड सेकंड आ जाएगा आपका साउथ पोल, ठीक है। और लाइंस में आपकी क्या क्या आ जाएंगी जो हमने अभी डिस्कस करी थी। फर्स्ट आ जाएगा आपका Axix, सेकंड आ जाएगा आपका Latitudes एंड थर्ड आ जाएगा आपका Longitudes. तो किसी भी जगह को ग्लोब के ऊपर सही तरीके से प्रिसाइजली लोकेट करने के लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत होती है, that is point of reference and lines. Point of reference के अंदर नॉर्थ पोल और साउथ पोल आ गया और लाइंस के अंदर आपका Axix, लैटिट्यूड एंड Longitudes आ गया, ठीक है। इसी चीज़ को अच्छे से बेहतर तरीके से समझने के लिए हम समझते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अर्थ का जो शेप है वो ऑलमोस्ट एक orange की तरह होता है। जैसे orange में आप देखेंगे कि बीच से ये बल्ज है और ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ ये थोड़ा सा दबा हुआ होता है, ऑल्दो ये कीनू है बट ठीक है, इट्स ओके। तो Axix को हम कैसे जानेंगे कि Axix क्या होता है? मैंने आपको बताया था कि हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी, कुछ एक्टिविटीज़ हम करेंगे जिसकी वजह से आप जान पाएंगे बहुत बेहतर तरीके से कि Axix क्या है, Latitudes क्या है, Longitudes क्या है, ठीक है। और आप कभी भी कंफ्यूज नहीं हो पाएंगे इसमें, ठीक है। तो देखिए, इसके लिए हमें एक knitting niddle की ज़रूरत है और एक orange की ज़रूरत है। तो, तो चलिए हम इसमें होल करते हैं। अब आप देख सकते हैं कि मैंने ये होल जो है वो बिल्कुल स्ट्रेट नहीं किया, बिल्कुल सीधी इसके अंदर सलाई नहीं डाली है। ये जो knitting niddle है इसको मैंने बिल्कुल सेंटर से नहीं डाला है। क्यों सेंटर से नहीं डाला है? क्योंकि Axix जो है वो थोड़ा सा टिल्टेड है। तो ये Axix जो है ये भी, ये भी एक इमेजिनरी लाइन है और इसमें अर्थ जो रोटेट होता है अपने Axix पे वो वेस्ट टू ईस्ट रोटेट होता है, ठीक है। But, but remember one thing that the real earth has no such axis. Real earth जो है उस पर कोई भी Axix नहीं है, उसका इस तरह का कोई भी Axix नहीं है। सो, ये Axix भी जो है ये भी 66.5 डिग्री पे ही होता है, ये ध्यान रखने की चीज़ है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि Latitudes क्या है और Longitudes क्या है, इसको आप कैसे समझ सकते हैं। इसके लिए आपको ज़रूरत होगी एक Apple की और एक slicer की, एक slicer और एक Apple. बट ये ध्यान रखिएगा बच्चों, बिल्कुल भी इसको आप अकेले मत कीजिएगा, किसी बड़े के ऑब्जर्वेशन में कीजिएगा, ठीक है। मैं आपको बताती हूँ। तो हम इस Apple को स्लाइसेस में काट लेंगे। तो हमने Apple को स्लाइसेस में काट लिया है, ठीक है। Apple को स्लाइसेस में काट के आखिर मैं आपको दिखाना क्या चाहती हूँ, Apple को स्लाइसेस में काट के मैं आपको ये दिखाना चाहती हूँ कि इस तरह से जब आप स्लाइस में काटेंगे Apple को, लेट मी शो यू, इस तरह से आप जब Apple को स्लाइसेस में काटेंगे तो ये जो हम काटते हैं Latitudes का शेप एक्चुअली ऐसा ही होता है। ऐसे हम ड्रॉ करते हैं ना स्ट्रेट लाइंस, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है ना, एक आप कभी भी किसी भी गोल चीज़ पे बिल्कुल स्ट्रेट लाइन नहीं डाल सकते हैं। तो Latitudes आर एक्चुअली सर्कल्स, तो Latitudes आर एक्चुअली सर्कल्स। देखिए अंतर ये है कि इसमें जो equator है, equator मीन्स यदि मैं सेंटर से इसको निकालूं, ये equator वाला है, ये सबसे बड़ा होगा, ये जो पोल्स पे है ये सबसे छोटा होगा, यानी equator का सर्कल जो है वो सबसे बड़ा है और पोल्स का जो सर्कल है वो सबसे छोटा है, ठीक है। इसके बाद मैंने आपको बताया कि ये सारे जितने भी आप सर्कल्स ऐसे काट रहे हैं, ये Apple को काट के मैंने आपको स्लाइसेस में इसलिए दिखाया है ताकि आप समझ पाए कि सेंटर का जो सर्कल है वो सबसे बड़ा है, यानी कि वो equator का है, और सबसे ऊपर और सबसे नीचे का जो होगा लाइक दिस, ये सबसे छोटा सर्कल होगा, ठीक है। और इस तरह से क्या होगा कि इसका साइज जो है वो डिक्रीज होता है, लेकिन यहाँ पे लॉन्गिट्यूड से डिफरेंस है। लॉन्गिट्यूड क्या है, जिस तरह से लैटिट्यूड जो है इसका साइज़ जैसे जैसे आप नॉर्थ पोल की तरफ जाते हैं उसका साइज़ छोटा होते जाता है, ऐसा नहीं है Longitudes में। Longitudes की जो लेंथ है वो बिल्कुल बराबर होती है हर जगह पे। फिर उसमें डिफरेंस क्या होता है, जब हम Apple को इस तरीके से काटते हैं लाइक दिस, ठीक है, सेमी सर्कल, इस तरह से जब हमने Apple को काटा सेमी सर्कल, आप देख पा रहे होंगे ये हो गया Longitudes. अब आप देख पा रहे होंगे एक चीज़ कि सेंटर का, यानी आप पोल के तरफ आप जाएंगे तो देखेंगे कि इसकी दूरी कम होती जा रही है और सेंटर पे इसकी दूरी काफ़ी ज़्यादा है, यानी एक मेरिडियन से दूसरे मेरिडियन तक की दूरी सेंटर में सबसे ज़्यादा है और पोल्स पे सबसे कम है। तो मेरा ख्याल है इस एक्टिविटी के थ्रू आप बहुत अच्छे से Axix को जान गए होंगे, Latitudes को जान गए होंगे और Longitudes को जान गए होंगे। तो अब ये मज़ेदार चीज़ तो ख़त्म होती है, पर एक थोड़ी सी सीरियस चीज़ समझनी ज़रूरी है। अब वो समझना बहुत आसान हो जाएगा क्योंकि आपने इस चीज़ को देख लिया है। तो हम लोग एक चीज़ देख लें, क्योंकि आपने देखा होगा कि अर्थ जो है अर्थ सर्कल में है, है ना, तो लेकिन अर्थ का जो सर्कमफेरेंस है, सर्कमफेरेंस इस एरिया को बोलते हैं, अर्थ का जो सर्कमफेरेंस है। तो चलिए देखते हैं कि since the earth is spherical and has a circumference calculated 25000 miles, that is almost 40,000 kilometers. तो सर्कमफेरेंस को जब हम लीनियर Distance में नापेंगे, तो सर्कमफेरेंस को जब हम लीनियर Distance में नापेंगे तो क्या आएगा, इसको माना जाता है कि ऑलमोस्ट 25,000 माइल्स है। तो 25,000 डिवाइडेड बाय 360 जब आप करेंगे तो आपका 69.172 माइल्स आएगा। तो जो आपका एवरेज Distance निकलेगा वो 69.172 आएगा। अब देखिए मैं एक, मैं two sets of line draw करने जा रही हूँ। So I have drawn two sets of line, one is going through west to east and another is going through passing through north to south. तो एक जो है, एक सेट जो है वो लैटिट्यूड है और दूसरा सेट जो है वो longitude है। एक और चीज़ है कि Latitudes और Longitudes जो है, ऐसा ड्रॉ करने के बाद ये जानना भी जरूरी है कि Latitudes और Longitudes जो हैं वो डिग्रीज में होते हैं और ये एक एंगुलर Distance होता है। फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे हम मान लेते हैं कि 40 डिग्री है, ठीक है। तो एंगुलर Distance कैसे होगा ये दिखाने के लिए आपको, तो लैटिट्यूड एंगुलर Distance कैसे होगा वो जानने के लिए हम इमेजिन कर लेते हैं कि यहाँ पे 40 डिग्री का एक और लैटिट्यूड है। तो 0 डिग्री लैटिट्यूड से यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे और ये वाले एंगल को देखेंगे, ये एंगल भी 40 डिग्री होगी, ठीक है। सो ये जो एंगुलर Distance है 40 डिग्री पे है, आप देख पा रहे हैं, इसीलिए इसको डिग्रीज में लिखते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा जो अर्थ है वो नॉर्थ पोल पे और साउथ पोल पे थोड़ा सा दबा हुआ है, तो जो Distance है उसमें पोल के पास का जो Distance है, जो डिग्री बनती है वो थोड़ी ज़्यादा बन जाती है। पोल्स के पास की जो दूरी है वो ज़्यादा होती है क्योंकि यहाँ फ्लैट है थोड़ा सा। तो पूर एक तो मैंने आपको बताया कि आप नापेंगे कैसे, नापने के लिए आपको पता है कि ये सर्कमफेरेंस है अर्थ का, this is the circumference of the earth. और इसको यदि आप लीनियर में, यानी कि आप इस गोलाई को यदि सीधी रेखा में नापेंगे तो ये 25000 माइल्स है, ठीक है, 25000 माइल्स। इसको आप किलोमीटर्स में जानिए तो ऑलमोस्ट 40,000 किलोमीटर्स के करीब है, ठीक है। तो 40,000 किलोमीटर्स ये आ गया। और ट्वेंट, और हमारा जो एक सर्कल का वैल्यू होता है दैट इज 360 डिग्री, तो 25,000 25000 डिवाइडेड बाई 360 कर दीजिए तो जो आपको आएगा वो ऑलमोस्ट 69 किलोमीटर्स के आएगा। तो इसको हम एवरेज रख लेते हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे कि equator पे, equator पे जो दूरी बनेगी वो होगी 68.407 माइल्स, ठीक है। इसी को यदि आप 45 डिग्रीज पे देखिए तो ये थोड़ी सी और ज़्यादा हो जाएगी। 0 डिग्री पे ये कम दूरी होगी और पोल्स पे ज़्यादा होगी क्योंकि पोल्स थोड़ा सा दबा हुआ है, ठीक है। तो equator पे इसकी दूरी है 68.407 माइल्स, 45 डिग्री पे इसकी दूरी हो जाएगी 69.054 माइल्स। इसी तरह नॉर्थ पोल पे या साउथ पोल पे दोनों ही जगह इसकी दूरी हो जाएगी 69.407 माइल्स, जहाँ पे हमने 69 माइल्स को एवरेज रखा है, ठीक है। तो ये तो हमने लैटिट्यूड में देख लिया। अब चलिए हम देखते हैं लॉन्गिट्यूड में क्या होता है। तो लॉन्गिट्यूड में जब हम देखेंगे, लॉन्गिट्यूड में भी हमने इसी तरह की लाइंस ड्रॉ कर ली है और इसमें हम देखेंगे कि क्या होता है कि degree of longitudes will decrease towards pole, ठीक है। तो 0 डिग्री equator पे यदि हम देखें तो, तो 0 डिग्री equator पे यदि हम देखें तो 69.172 माइल्स आपकी दूरी बनती है, ठीक है। आप 25 डिग्रीज पे जब आप देखेंगे तो ये 62.73 माइल्स इसकी दूरी होती है। और जैसे जैसे आप ऊपर जाएंगे, सपोज आप 45 डिग्रीज पे गए तो 49 माइल्स होगा, 75 पे गए तो 18 माइल्स होगा, और जब आप नॉर्थ पोल या फिर साउथ पोल पे जाएंगे तो आपको वो दूरी ऑलमोस्ट 0 डिग्री होगी, क्योंकि आप जानते हैं कि जो लेंथ है, लेंथ कम नहीं होती लेकिन डिग्रीज जो है वो कम होती है। So all the parallels are equal in length but degree is decreasing towards pole, ये ध्यान रखने की बात है। तो मेरा ख्याल है कि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा और अब आप किसी भी जगह को बहुत ही आसानी से लोकेट कर लेंगे जब आपको उसका डिग्री दे दिया जाए। आपको यदि किसी भी जगह का लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड डिग्रीज में बता दिया जाए तो आप आसानी से उस जगह को लोकेट कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये क्लास पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you students.